तो स्वागत है हमारे इस WordPress Couse के इलेवंथ पार्ट में, जिसमें मैं आपको subdomain और subdirectory क्या होती है उसके बारे में बताऊंगा, उसके डिफरेंसेस बताऊंगा, गूगल के इसके बारे में क्या राय है और आपको कौन सा चूज करना चाहिए, ये सारी बातें हम इस वीडियो में कवर करेंगे। सो खैर छोड़िए, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं subdomain और subdirectory होती क्या है। तो जो आपका मेन डोमेन नेम है, जैसे मान लो ये है मेरा Blogging Raptor डॉट कॉम, इसके आगे अगर मैं कोर्सेस लगा दूँ courses dot Blogging Raptor dot com, तो वो मेरा एक subdomain बन जाएगा। वही अगर मैं यहाँ पे Blogging Raptor डॉट कॉम है उसके बाद स्लैश डाल के लिखूँ आगे कोर्सेस, तो वो मेरा एक subdirectory बन जाएगा। कई लोग को कंफ्यूजन रहता है कि subdirectory और सब फोल्डर क्या होता है, तो दोनों एक ही होते हैं। तो जो आपका मेन डोमेन का रूट फोल्डर है उसके अंदर आप कोई भी एक नया फोल्डर ऐड करोगे तो वो आपका एक subdirectory बन जाएगा, मतलब सब फोल्डर बन जाएगा, तो उसी को हम subdirectory बोलते हैं। तो subdomain में कैसे WordPress इंस्टॉल करना है और subdirectory में भी कैसे WordPress इंस्टॉल करना है मैनुअली मैंने करके बताया था, वो भी आपको I card में, और कैसे आपको उन डोमेन्स को होस्टिंग से कनेक्ट करना है। तो जो ये WordPress Couse है उसमें दोनों वीडियो बना चुका हूँ और उसके प्लेलिस्ट में आपको दोनों वीडियोज मिल जाएंगे, आपको I card में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हो। और कई लोग पूछते हैं कि इस कोर्स में आप कौन सी होस्टिंग यूज कर रहे हो और कौन सा प्लान यूज कर रहे हो, तो इसमें मैं यूज कर रहा हूँ ब्लू होस्ट, और ब्लू होस्ट का हम यूज कर रहे हैं चॉइस प्लस प्लान, जिसको यूज और मेरी तरफ से रिकमेंड करने के कई सारे रीजंस हैं और उसका ऑलरेडी वीडियो मैंने बनाया है कि क्यों मैंने इसको चूज किया, कैसे चूज किया, उसका भी आपको I card में वीडियो मिल जाएगा, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर आप ब्लू होस्ट से वेब होस्टिंग बाय करने वाले हो तो मेरे नीचे दिए गए अफिलिएट लिंक से बाय करना, उससे आपके प्राइसिंग पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बस मुझे अफिलिएट कमीशन मिल जाएगा अगर आप मेरे लिंक से बाय करोगे। और उसके बदले में मैं आपको मेरी तरफ से जो मेरी ये full WordPress website setup service है, जो चार हज़ार में एक साइट का लेता हूँ, वो मेरी तरफ से आपको फ्री में मिल जाएगा अगर आप मेरे अफिलिएट लिंक से लेते हो। तो इसको क्लेम करने के लिए आपको नीचे दिए गए अफिलिएट लिंक से ब्लू होस्ट की होस्टिंग बाय करनी है। जो भी आपको ईमेल पे इनवॉइस आएगा उसको डाउनलोड करके Shrey at the rate Blogging Raptor dot com पे आपको कर देना है मेल, तो ये सर्विस फ्री में मिल जाएगी मेरी तरफ से। तो सबसे पहले बात करते हैं subdomain और subdirectory के डिफरेंसेस के बारे में। तो जो subdomain है वो एक अलग ही वेबसाइट होती है और गूगल बाकी सर्च इंजन उसको एक अलग वेबसाइट की तरह ट्रीट करते हैं। मतलब जो आपका मेन डोमेन होता है उसका पार्ट नहीं मानते हैं, उसको एक अलग ही वेबसाइट मानते हैं। और जो subdirectory होती है उसको एक आपका जो मेन वेबसाइट है उसी का पार्ट मानते हैं। तो जो गूगल होते हैं बाकी सर्च इंजन होते हैं उसको एक सेम ही वेबसाइट की तरह ट्रीट करती है। दूसरा डिफरेंस ये है कि जो subdomain होगा उसमें आपको आपके मेन वेबसाइट का मतलब मेन डोमेन का डोमेन अथॉरिटी और पेज अथॉरिटी नहीं मिलेगा, मतलब वो नई वेबसाइट होगी तो आपका डीएपीए उसमें नहीं जाएगा। वही अगर हम subdirectory की बात करें तो आपका जो जितने भी लिंक्स है, जो भी है आपका डोमेन अथॉरिटी, आपकी पेज अथॉरिटी, वो आपकी मेन डोमेन के आपके subdirectory में भी आएंगे, मतलब उसको भी उससे बेनिफिट मिलता है। अगर आपके कोई subdomain पे कोई यूजर आता है तो वो वेबसाइट उसको अलग ही दिखेगी, क्योंकि सब कुछ आपको वापस से एक नई वेबसाइट बनाओगे उसको कस्टमाइज करना पड़ेगा, तो आपने अलग थीम यूज किया हो, अलग चीजें, अलग डिजाइन, सब कुछ चेंज किया हो, अलग कलर्स यूज किए हो। पर कोई अगर आपके subdirectory पे आएगा और वहाँ पे आपके मेन वेबसाइट के थीम या कलर से चेंजेस दिखेंगे तो उसको लगेगा कि ये वेबसाइट अलग आ गई, मतलब मैं किसी दूसरे वेबसाइट पे आ गया हूँ। बाकी आप सेम थीम, फॉन्ट, कलर सब कुछ subdirectory पे यूज करोगे आपके मेन डोमेन से रिलेटेड तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन बाई चांस अगर आप अलग अलग यूज करते हो तो यूजर को लगेगा कि भाई ये अलग ही वेबसाइट पे मैं आ गया, बाकी कोई इससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। अब बात करते हैं जो सर्च इंजन है गूगल जैसे, वो इसके बारे में क्या कहते हैं, क्या समझते हैं। तो गूगल का फंडा इसमें क्लियर है, आपका जो subdirectory है उसको तो वो एक पार्ट ही मानता है उस वेबसाइट का, लेकिन जो आपका subdomain आप बनाओगे तो दस पंद्रह दिन वो लेगा उसको समझने के लिए, बाकी उसको अलग वेबसाइट की तरह ही ट्रीट करेगा, लेकिन इजीली वो आपकी वेबसाइट के पेजेस रैंक करेंगे, इंडेक्स होंगे, कोई दिक्कत उसमें नहीं आती है। अब बात कर लेते हैं प्रोज एंड कॉन्स, यानी एडवांटेज और डिसएडवांटेज इन दोनों के बीच में। तो आपके जो subdomain की वेबसाइट होगी आप उसको किसी दूसरे होस्टिंग पे भी होस्ट कर सकते हो, बस आपका जो डीएनएस होता है उसमें आपको एक नया ए रिकॉर्ड बनाना पड़ता है। आपका जो भी subdomain है, मान लो जैसे कोर्सेस है, कोर्सेस नाम से एक ए रिकॉर्ड बनाना पड़ेगा और उसमें पॉइंट आपको कर देना होगा आपके जो भी होस्टिंग है उसकी आईपी एड्रेस पे, तो वो वहाँ पे इजीली रिडायरेक्ट हो जाएगा, उस पर पॉइंट हो जाएगा। हर subdomain के लिए अलग अलग होस्टिंग यूज करनी है तो आप वो कर पाओगे, लेकिन वही subdirectory में आप वो चीज़ नहीं कर सकते हो क्योंकि जो आपका मेन डोमेन है वो मेन आपका एक ही होस्टिंग पे पॉइंट हो रहा होता है, तो वो नहीं होता है। वो भी आप कर सकते हो, आप subdirectory को भी अलग अलग होस्टिंग पे होस्ट कर सकते हो, पर काफी कॉम्प्लिकेटेड मेथड हो जाता है और कई सारे रिडायरेक्ट्स क्रिएट हो जाएंगे। अगर आपकी वेबसाइट पर ज़्यादा रिडायरेक्शन होते हैं तो वो गूगल को पसंद नहीं आता है। उस मामले में subdirectory आप किसी भी दूसरे होस्ट पे होस्ट नहीं करो तो बेहतर है। अगर आप subdirectory बना रहे हो तो आपको वही होस्टिंग अकाउंट यूज करना पड़ेगा। अब उसमें अगर आपके कम रिसोर्सेज होंगे तो फिर वो सब यूज हो जाएंगे, लेकिन वही subdomain में आप अलग होस्टिंग बाय करके वहाँ पे अलग से वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। कितने भी subdomains के लिए अलग अलग होस्टिंग यूज कर सकते हो। दूसरा एक डिसएडवांटेज subdomain का ये है कि उसको आपके जो भी मेन डोमेन है उसकी डोमेन अथॉरिटी या पेज अथॉरिटी नहीं मिलती है, और वहीं एक फायदा हो जाता है subdirectory का, क्योंकि आपके जो भी बैकलिंक्स है, आपके जो भी डोमेन अथॉरिटी है, पेज अथॉरिटी आपके मेन डोमेन की, वो आपके subdirectory को मिल जाती है और subdomain को नहीं मिलती है। और इसमें ज़्यादा कोई नुकसान या फायदा है नहीं, बस जो आपका subdomain है वो आपके मेन डोमेन से एक अलग वेबसाइट की तरह ट्रीट किया जाता है और जो आपकी subdirectory होती है वो आपके मेन डोमेन पार्ट की तरह ट्रीट किया जाता है। अब बात करते हैं कि आपको subdomain चूज करना चाहिए या subdirectory चूज करना चाहिए, तो ये काफी लोगों को कंफ्यूजन होता है, तो वो भी दूर हो जाएगा। बात करते हैं कि आपको subdomain कब यूज करना चाहिए। तो अगर आपके मेन डोमेन का जो नीश है उससे हट के कोई दूसरा ब्लॉग बनाने का मन है तो आपको subdomain यूज करना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए जो मेरा ब्लॉग है Blogging Raptor डॉट कॉम, उस पर मैं डिजिटल मार्केटिंग के रिलेटेड आर्टिकल शेयर करता हूँ और मुझे किसी बाइक या फिर किसी फूड के रिलेटेड ब्लॉग बनाना है तो मैं एक subdomain बनाऊंगा, क्योंकि गूगल उसको फिर एक अलग वेबसाइट की तरह ट्रीट करेगा। क्योंकि जो मेरा मेन नीश है डिजिटल मार्केटिंग, उसी के अंदर मैं इसको subdirectory बना के कवर करूंगा। गूगल को लगेगा कि ये साइट मल्टी नीश पे काम कर रही है और गूगल उसको ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं करता। गूगल एक पर्टिकुलर नीश साइट को ज़्यादा प्रीफर करता है, ज़्यादा ट्रस्ट करता है, वहाँ पे उसकी रैंकिंग अच्छी रहती है। तो अगर आप एक पर्टिकुलर नीश से हटके एक वेबसाइट बनाने वाले हो तो आपको subdomain यूज करना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हो जो N D T V dot com है, एक न्यूज़ वेबसाइट, उसका जो मेन वेबसाइट है इस पर ये लोग न्यूज़ शेयर करते हैं, लेकिन इन्होंने स्पोर्ट्स के लिए अलग से कैटेगरी बना रखी है, अलग से एक subdomain बनाया हुआ है sports dot N D T V dot com, क्योंकि इन लोगों ने जो मेन न्यूज़ इस पर शेयर करते हैं उनके जो चैनल पे होता है इसमें कवर कर लेते हैं। बाकी जो स्पोर्ट्स के रिलेटेड न्यूज़ होता है वो इस वाली वेबसाइट पे वो ज़्यादा शेयर करते हैं और इस पर पूरा स्पोर्ट्स के रिलेटेड कंटेंट रहता है। सेम उसी तरीके से इन्होंने एक फूड का ही बना रखा है food dot N D T V dot com, जिसमें वो सिर्फ फूड के रिलेटेड रेसिपीज हो गए या फिर जो भी हो गया वो सब कंटेंट शेयर करते हैं। ये लोग स्पोर्ट्स के रिलेटेड पूरा न्यूज़ कवर कर लेते हैं और गूगल इसको स्पोर्ट्स के लिए अच्छी अथॉरिटी मिल जाती है क्योंकि ये स्पोर्ट्स के रिलेटेड काम कर रहा है। अगर वो इसी पे सभी स्पोर्ट्स के रिलेटेड, फूड के रिलेटेड, हेल्थ के रिलेटेड सब कुछ इसमें शेयर करते हैं तो इसको इतनी अथॉरिटी नहीं मिलती जितनी इस वाली वेबसाइट को मिलेगी। तो स्पोर्ट्स और फूड का इन लोगों ने अलग अलग बना दिया है। तो इस तरीके से इन्होंने अलग अलग subdomains बना दी है दोनों निश को अलग अलग कवर करने के लिए। अब बात करते हैं आपको subdirectory कब बनानी चाहिए। आपका जो मेन ब्लॉग है उसके रिलेटेड या फिर उसका सब निश आप बना रहे हो तो उसके लिए आपको subdirectory यूज करना चाहिए, क्योंकि आपका जो मेन डोमेन है उसी के निश का एक वो पार्ट है। या फिर आपका ब्लॉग मान लो इंग्लिश में है तो आप हिंदी ऑडियंस को भी टारगेट करना है, सेम कंटेंट आप हिंदी पे डालोगे तो आपको एक subdirectory बनानी चाहिए। या फिर आपकी कोई ई कॉमर्स साइट है और उसको आप अलग अलग कंट्री में अलग अलग ऑफर्स आपको दिखाने तो आप उसके लिए भी subdirectory बना सकते हो उस कंट्री के रिलेटेड। आपको एग्जाम्पल के लिए फिर से ये एनडीटीवी का ही दिखा देता हूँ। इन लोगों ने इसे subdomain बनाया हुआ है food dot N D T V dot com, उसमें इनके जो मेन साइट है वो इंग्लिश पे, ठीक है। अगर इनको हिंदी टारगेट करना है तो इन्होंने हिंदी लैंग्वेज के लिए अलग से subdirectory बना रखी है। जैसे मैं हिंदी पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्लैश हिंदी हो गई है। दूसरी लैंग्वेज कवर करनी होती तो वो यहाँ पे गुजराती या फिर जो भी लैंग्वेज है उस नाम से एक और subdirectory बनाते और उस लैंग्वेज को टारगेट करते। तो क्योंकि पूरा मेन तो फूड का ही है इनका, वही जो कंटेंट वो लोग इंग्लिश में डाल रहे हैं वही उन लोग हिंदी में डालेंगे, वो subdirectory उसके लिए बना सकते हैं। लेकिन वही अगर वो अलग अलग लैंग्वेज के लिए subdomain बनाते, आपको अलग अलग वेबसाइट की तरह गूगल ट्रीट करता और अथॉरिटी उसको मिलते नहीं इतनी, इसलिए सेम जो इनका मेन ब्लॉग है उसकी अथॉरिटी इनके subdirectory को भी मिल जाएगी। और एक अच्छा एग्जाम्पल है एप्पल का, एप्पल डॉट कॉम। आप देख सकते हो जो एप्पल डॉट कॉम है वो यूएस के रिलेटेड साइट है, मतलब यूएस के यहाँ पे आपको अगर आप यहाँ बाय पे मैं क्लिक करूँगा तो जो प्राइसिंग व्राइसिंग होगी सब यहाँ पे मुझे यूएस की मतलब यूएसडी में दिखेगी, यहाँ पर आप देख सकते हो जिस तरह। वही मैं यहाँ से अगर कोई यूनाइटेड स्टेट की जगह हमारी कंट्री इंडिया को मैं सिलेक्ट कर लूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक subdomain क्रिएट होगा स्लैश I N करके, ताकि वो इंडिया स्पेसिफिक कंट्री को टारगेट करे। यहाँ पे सब इंडिया के रिलेटेड वो लोग ऑफर या फिर कोई भी डिस्काउंट होगा वो शेयर कर सकते हो। और यहाँ पे मैं बाय पे क्लिक करूँगा तो आपको प्राइसिंग भी यहाँ पे, यहाँ पे प्राइसिंग भी आपको I N R में मतलब रुपीज़ में दिखने को मिल जाएगी। तो इन लोगों ने अलग अलग कंट्री के लिए अलग अलग subdirectory बना ली है। और वही अगर subdomain बनाते तो वो सब अलग अलग वेबसाइट की तरह ट्रीट करते हैं। फाइनल डिसीजन तो आप ही का रहेगा, आप subdomain भी बना सकते हो, subdirectory बना सकते हो, लेकिन किस केस में क्या बनाना चाहिए वो मैंने आपको बता दिया है कि आप subdomain भी बना सकते हो, subdirectory बना सकते हो, उसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, कुछ नया सीखने को मिला होगा। पसंद आया जरूर इसे लाइक करना और इस WordPress course को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और पूरे WordPress course के पिछले वीडियोस को चेकआउट करना तो आप वो इस प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हो पिछले वीडियोस देखने के लिए। आगे आने वाले वीडियोस के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। और क्या मिलता है अगले वीडियो में।